हालो फ्रेंड्स प्रियाईजी कुकिंग मैं आपका फिरसे स्वागत है आज मैं आप लोगों के साहा शेयर करने वाली हूँ मसाला ओनियन राइस की रेसिपी जो की जटपर्ट से बन जाता है जब भी कोई मेहमान घर में आ जाए तो आप इसे दो मिलेट में बनाकर उन्हें स किसे डिसटे में भी बना सकते है रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्विस्ट है अगर आप ने अभी तक मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए साथ में जू पासके बैल बटनलने उस पर पी क्लिक केजिए वीडियों कि नोटि में तेल लेंगे और तेल की गर्म होते ही इसमें जीरा और एक तेज पता राइट कर देंगे जीरा भूनने के बाद हम इसमें दो मीडियम साइज की लंबाई में कट हुए प्याज डालेंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि प्याज का कलर डार्क ब्राउन ना हो जा गरम मसाला पाउडर डालेंगे और साथी हम इसमें नमक डालेंगे बस इस मसाला राइस में यही दो मसाले डलते हैं इसके अलावा कोई मसाला इसमें नहीं डलता है जो प्याज का फ्लेवर है वो राइस में काफी उभर के आता है उसकारण से इसका टेस्ट जो है बहुत ही अ तूटने तक हम कुप कर लेंगे यह देखिए राइस से पानी एकदम तूट चुका है और हमारे राइस जो हाफ कुख हो चुके हैं अब हम इसे कवर करके मीडिया माच पर 2-5 मिनिट और कुख कर लेंगे ताकि जो राइस जो कच्छे रह गए हैं वो अच्छी तरह से पक जा है आप देख सकते हैं जो ओनियन का कलर है वो राइस में कितनी अच्छी तरह से चड़ा है हमारा ओनियन मसाला राइस बनकर एकदम तयार है तो थाना यह एकदम ईजी और सिंपल आप इसे घर पर बनाएए एक बार जरूर ट्राइए किजिए आपको यह काफे पसंद तो अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसल आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा तो मिलते हैं अब मेरी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए